अच्छा बेटा we are just waiting for the other students ठीक है just for the three to four minutes उसके बाद हम अपनी क्लास स्टार्ट कर लेंगे, ठीक है। तो बस तीन से चार मिनट आपने मेरे साथ रहना है और ज़रा मुझे कुछ बातें करनी है आपसे। पहले तो मुझे ये बताइए, मैं अपना Introduction देता हूँ आपको। पहले तो मुझे ये बताइए from which school you are belonging right now कौन से स्कूल में हैं इस वक्त आप? और how was the session कैसा गई नाइन क्लास कैसे गए papers okay nine class was good okay from which school you are अच्छा साथ ये बताइएगा, आप नाइन्थ में भी हमारे साथ थे? chaajao के बारे में पता था आपको? Karachi public high school okay very good nine कहाँ से पढ़ी आपने? को, कोई कोचिंग ज्वाइन किया हुआ था? यस chaajao के साथ ही थे ओके वेरी गुड मैं थोड़ा सा Introduction देता हुआ चलूँ आपको अपना और chaajao के बारे में। This is Mohammad Abdullah I will teach you the computer science right I am right now I am I am lecturer at Fizaiya degree college और इसके साथ साथ मैं डिफरेंट कोचिंग से भी <clears throat> मुंसलिक हूँ और वहाँ भी पढ़ाता रहा हूँ। आठ से नौ साल का मुझे ऑलमोस्ट एक्सपीरियंस है नाइन्थ की और टेंथ की कंप्यूटर्स के साथ। तो इंशाल्लाह हमारा कोर्स हमारा सेशन बड़ा इंटरेक्टिव होने वाला है। तो बस आप लोगों का साथ चाहिए, आप लोगों ने साथ इस सेंस में देना है कि जुड़े रहना है बस chaajao के साथ। जुड़े किस सेंस में रहना है कि भाई हमारे बहुत सारे फीचर्स हैं, सिर्फ यही नहीं कि हम ऑनलाइन क्लास देते हैं या यूट्यूब पर लाइव जाके क्लासेस दे रहे हैं। इसके साथ हमारे जो फीचर्स हैं उसमें एक जो मेजर चीज़ है that is हमारी chaajao की ऐप। तो आपने सबसे पहले तो अपने फ़ोन्स में chaajao की ऐप डाउनलोड करनी है। उस ऐप का आपको फ़ायदा ये होगा, उसके पास उस उस ऐप पे हमारे बहुत सारे बहुत सारे फीचर्स मौजूद हैं, जिसमें आपके पास test पोर्शन भी हैं, मॉक्स भी हैं, पास पेपर्स भी हैं और नोट्स भी हैं। There is there are everything we have, ठीक है, जहाँ से आप फ्री ऑफ कॉस्ट सारी चीज़ें, फ्री ऑफ कॉस्ट सारी चीज़ें आप यूज़ कर सकते हैं और टाइम टू टाइम अपने आप को एसेस भी कर सकते हैं भाई कि हम जो सीख रहे हैं, हम जो अप्लाई कर रहे हैं चीज़ें, वो उसमें हमारी हमारा कितना आउटपुट है भाई, क्या क्या सीख रहे हैं, क्या वैल्यूएशन आ रही है उस, ताकि आपको टाइम टू टाइम पता चलता जाए भाई ये आज मैंने क्लास ली और मैं आज जाते ही इसको chaajao पे जाके अपनी एप्लीकेशन खोलनी है, मैंने अपना test दे लेना है खुद से, किसी का इंतजार नहीं करना, किसी से इंटरेक्शन नहीं करना भाई कि कोई मुझे test बना के देगा, सर मुझसे सवाल पूछेंगे, भाई अपना test पेपर अवेलेबल है, आपने test सॉल्व करना है। और सिर्फ यही नहीं भाई, test सॉल्व करके बैठ नहीं जाना कि भाई test गलत हो गया सर अब क्या करें, भाई वहाँ पे आपके गलत एमसीक्यूज के जो रॉन्ग एमसीक्यूज होंगे उसके वीडियो सॉल्यूशन भी मौजूद हैं और एक्सपर्ट की जो कोशिशें हैं और जो मेहनत है जिसकी वजह से हमारे पास वहाँ पे जो है वीडियो सॉल्यूशन भी मौजूद है। आप वहाँ से अपने रॉन्ग आंसर्स के वीडियो सॉल्यूशन देख के उस test को री अटैम्प्ट भी कर सकते हैं, ठीक है जी। अच्छा, I will take your computer science, ठीक है। अच्छा, हमारे पास पूरे पांच सब्जेक्ट्स की जो हमारे मेजर्स हैं, जो इलेक्टिव्स कहलाते हैं, उनके सबकी क्लासेस होंगी डे बाय डे। मंडे इंशाल्लाह मैं आपकी क्लास लिया करूँगा फ्रॉम फोर टू फाइव, ठीक है। अच्छा, इसके बाद हमारी जो बायो की क्लास लेंगे वो इंशाल्लाह सर हमजा लेंगे, सर हमजा खान। इसके बाद जो हमारी केमिस्ट्री लेंगे, केमिस्ट्री की क्लासेस जो लेंगे, केमिस्ट्री जो आपको पढ़ाएंगे उनका नाम है सर अरसलान रहमान, ठीक है जी। और जो हमारे फिजिक्स के टीचर हैं उन सबको तो आप जानते ही होंगे, सर असगर खान इंशाल्लाह आपको फिजिक्स पढ़ाएंगे। और इसके साथ साथ मैथ्स मैथ्स के भी हमारे पास बहुत ज़बरदस्त टीचर मौजूद हैं, सर वकास। सर वकास आपको इंशाल्लाह मैथ्स पढ़ाएंगे, ठीक है। तो ये हमारा कुछ बैक एंड प्लान है कि हमने आप लोगों के साथ जो लेके चलना है। ये हमारे पांच क्लासेस वीक के फाइव डेज में हुआ करेंगी, मंडे टिल फ्राइडे, ठीक है। तो आप लोगों ने टाइमली क्लासेस को ज्वाइन करना है और पहले आने का फ़ायदा आपको हो जाना चाहिए। भाई फ़ायदा क्या होना चाहिए कि सर हम पहले दिन से आपके साथ मौजूद थे, तो पहले दिन से जो मौजूद हैं वो तो इस चीज़ की श्योरिटी दे सकते हैं कि इंशाल्लाह इंशाल्लाह हमने सर पूरे मार्क्स लेने हैं, ठीक है, और इंशाल्लाह लेंगे। वजह क्या है कि भाई आपकी मेहनत रंग लाती है। मेहनत क्या, आपकी स्ट्रगल। स्ट्रगल कैसे होगी भाई कि पहले दिन से सर हम जुड़े हुए हैं, कोशिश कर रहे हैं, तो कोशिश भाई कहाँ नाकाम जाती है मुझे बताएं। कोशिश तो हर जगह आपको अच्छा फल देती है, ठीक है जी। अच्छा, अब कोर्स पे मूव करने से पहले मैं थोड़ी सी नाइन के बारे में आपसे बातें कर लूँ कि भाई हमने जो नाइन के पेपर दिए उसमें और इसमें फ़र्क क्या है। भाई बोर्ड से तो आप फेमिलियर हैं, बहुत अच्छे से फेमिलियर हैं, ऐसा ही है भाई। आ, अभी तक कोई और आया हमारे पास? साद निज़ामी, अनफा। अच्छा, बोर्ड से आप लोग फेमिलियर हैं और अभी जो इस साल बोर्ड ने हमारा थोड़ा सा Paper Pattern चेंज किया है, मॉडल पेपर जो प्रपोज किया था उससे भी फेमिलियर हैं आप लोग, ठीक है जी। क्या फेमिलियरिटी है भाई, उसको थोड़ी सी बात करते हुए चलते हैं कि भाई ए, हम हमारे जो बोर्ड के एग्जाम्स होते हैं ना, that is not the internal exams, मतलब स्कूल बेस्ड एग्जाम्स नहीं होते। हम एट क्लास तक जो वैल्यूएट होते हुए आए ना भाई, वो विद इन स्कूल होते हैं, विद इन स्कूल वैल्यूएट होते थे। कैसे भाई, हमारी क्लास में दस बच्चा है, हमारी क्लास में बीस बच्चा है, पचास बच्चा है, वो पचास बच्चों में हमने पोजीशन लेनी है, उसके लिए मेहनत करनी है। उन पचास बच्चों में हमें फर्स्ट भी आ सकते हैं, हम सेकंड में हम फेल भी हो सकते हैं। वो पचास बच्चों के बीच में वैल्यूएशन हो रही है हमारी दस बीस। अब ऐसा सीन नहीं है। अब जो हमने नाइन क्लास के पेपर दिए ना भाई, हमने वैल्यूएट होना है पूरे सिंध में। अब पूरे सिंध का आप रेशियो, आपको पता है पॉपुलेशन कितनी है, रेशियो आप बहुत अच्छे से लगा सकते हैं, माशाल्लाह मैथ्स पढ़ी हुई है सबने कि भाई पूरे सिंध में नाइन का कितना बच्चा मौजूद होगा। अब उन सबसे कॉम्पिटिशन है आपका, उन सबसे कॉम्पिटिशन है, तो इसका क्या मतलब है भाई, कॉम्पिटिशन बहुत टफ हो गया है। और अब सिर्फ चालीस पचास बच्चों में नहीं पोजीशन लेनी है आप लोगों ने, हमने क्या करना है, पूरे सिंध में पोजीशन लेके दिखानी है इंशाल्लाह, ठीक है। तो हमने जो मेहनत करनी है वो इस पॉइंट ऑफ व्यू से करनी है कि हमें पूरे सिंध में इंशाल्लाह पोजीशन लेनी है और अच्छे मार्क्स से पास होकर दिखाना है, ठीक है जी। अच्छा, एक तो ये चीज़ आपके माइंड में क्लियर होनी चाहिए जिसके ब्याह पे आपने नाइन के एग्जाम दिए। अगर नहीं दिए, उस वक्त ये चीज़ दिमाग में नहीं थी, तो भाई अब इस चीज़ को एक्टिव कर लीजिए अपने माइंड में और अपनी टेन को नाइन से ज़्यादा इंप्रूव करके दिखाइए। भाई नाइन में कुछ बातें हमें ऐसी थी जो हमें नहीं पता थी, किसी ने नहीं बताई, और अब जो है वो बातें हमने अपने माइंड में क्लियर रखते हुए टेन अटैम्प्ट करनी है। और भाई मैं ये बात आपको गारंटी से बता दूं कि टेन क्लास जो है वो आपकी परसेंटेज इंक्रीज करती है, गिराती नहीं है, ठीक है। ये बात बहुत से बच्चों के माइंड में होती है भाई सर टेन में तो परसेंटेज गिरती है, भाई ऐसा नहीं होता, ऐसा नहीं होता, परसेंटेज इंप्रूव होती है। क्यों? क्योंकि आप बहुत सारी चीज़ें सीख चुके होते हो। जब तक आप इस फेस में आते हो, टेन के फेस में आते हो, भाई बहुत सारी ऐसी चीज़ें आप अडॉप्ट कर चुके होते हो। भाई आप इन्वायरमेंट से, नए नए बच्चों से मिलते हो कोचिंग में, नए नए इंटरेक्शंस होते हैं, सोशल मीडिया में इंटरेक्शंस होते हैं, नए नए टीचर से मिलते हो।
जब बोर्ड के पेपर देने जाते हो तो भाई वो एक्सपीरियंस आ जाता है आपको कि भाई how to sit in the examination hall, examination hall में बैठा कैसे जाता है, कैसे पेपर अटेम्प्ट किया जाता है, Paper Pattern क्या है, टाइम मैनेजमेंट क्या है, ये सारी चीज़ें आप सीख चुके हो नाइन का पेपर देके। ऐसा ही है भाई, सही बोल रहा हूँ मैं? My name is Mohammad Abdullah बेटा। अच्छा जी, ऐसा ही है साथ। अच्छा जी, तो हमने भाई बहुत सारी चीजें सीख ली है, नई चीजें, ठीक है। तो हमने अब इन चीजों को इम्प्लीमेंट करना है। अब आप खुद बताएं, एक चीज सीख के इम्प्लीमेंट की जाए उससे ज्यादा अच्छा फायदा होगा या बिना सीखे की जाए उससे ज्यादा फायदा होगा? अब ये फैसला आप खुद कर सकते हैं माशाल्लाह से, ठीक है जी। तो हमने बहुत सारी चीजें सीख ली है, तो इंशाल्लाह हम टेन में अपनी परसेंटेजेस को इम्प्रूव करेंगे, ये हमने आज वादा करना है, ठीक है, अपने आप से वादा करना है। अच्छा, अब कैसे करेंगे भाई, क्या स्ट्रगल है इसके पीछे, कैसे हमने उसको थ्रू आउट द सेशन लेके चलना है, वो हम आपको गाइड करेंगे, हम यहाँ मौजूद हैं आपके लिए, ठीक है। तो उसमें हमारी एक तो ये लाइव क्लासेस हैं जो कि हमने थ्रू आउट द सेशन लेनी है, और कितनी क्लासेस हैं क्या है वो मैं सब बताता हूँ अभी आपको, ठीक है। तो एक दो थ्रू आउट द सेशन हमने क्लासेस ले। दूसरी चीज़ ये कि हमारी जो प्लेटफॉर्म है, जो हमारी chaajao की ऐप है, आपने उस ऐप से फायदा उठाना है। उस ऐप से क्या फायदा उठाना है, जैसे ही वो आप ऐप अपने पास डाउनलोड करेंगे तो आप खुद देख सकते हैं आपके पास भाई कितने फीचर्स मौजूद हैं, आप यूज कर करके थक जाएंगे, सर ये भी test दे लिया हमने, ये पास पेपर भी मिल गया, तो सब यहाँ से मिल गया, हमें तो इंटरनेट पे गो थ्रू करने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है जी। तो ये चीज आप अपने माइंड में रखेंगे तो उतना अच्छा कर जाएंगे, ठीक है। अच्छा, सारे में और कोई सवाल बेटा? साद, मोहसिन, इमरान, अनफा भाई। अच्छा, एक चीज और मैं बताता चलूं, हाँ ये नोट्स के बारे में बात करते हैं भाई। नोट्स जो हैं, नोट्स भी अवेलेबल हैं आपको chaajao ऐप पे, नोट्स भी अवेलेबल हैं, नोट्स भी मिल जाएंगे आपको तमाम सब्जेक्ट के, पास पेपर्स भी मिल जाएंगे आपको तमाम सब्जेक्ट के, असेसमेंट test पेपर्स भी मिल जाएंगे आपको तमाम सब्जेक्ट के। और वो जो test पेपर्स हैं वो सिर्फ test पेपर ही नहीं है भाई, वो सॉल्यूशंस के साथ test पेपर हैं। आप test टाइम करेंगे, आप साथ साथ सॉल्यूशन, वीडियो सॉल्यूशन से भी देख सकते हैं भाई मैंने क्या गलती करी, क्यों करी, अब मैं इसको इंप्रूव करता हूँ, अब ये गलती नहीं होनी चाहिए, दोबारा test दे लें, कोई इशू नहीं है, ठीक है जी। अच्छा जी, अब अच्छा जी, आ, एक चीज़ और मैं आपको ऐड करता चलूँ यहाँ पे कि नोट्स के भी मुझसे किसी ने पूछा था, कि साथ आपने पूछा था, हाँ हार्ड कॉपी के लिए। तो भाई नोट की हार्ड कॉपी के लिए आप एडमिन से हमारे कांटेक्ट करेंगे। एडमिन से कैसे करेंगे, हमारी ऐप पे चैट बॉक्स है, आप उस पर या यूट्यूब पे जो है हमारे चैट पे आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, तो आपको नोट्स की प्रॉपर गाइडेंस वहाँ से मिल जाएगी। आपको नोट्स कहाँ से मिल सकते हैं और हार्ड कॉपी फॉर्म में भी मिल सकते हैं कि नहीं, अगर मिल सकते हैं तो कैसे मिल सकते हैं, तो सारी गाइडेंस आपको एडमिन हमारी कर देगी और आपको हर चीज़ अवेलेबल की जाएगी इंशाल्लाह, ठीक है जी। तो आपको हर चीज़ प्रोवाइड की जाएगी आपकी तैयारी के लिए। अच्छा, अब बात करते हैं उसके ऊपर भाई कि अब हमने देखो बहुत सारी चीज़ें सीख ली। कैसे सीख ली? बोर्ड के पेपर देके सीख ली, बोर्ड के एग्जाम्स। बोर्ड कौन सा है भाई? ये बोर्ड है, board of secondary education Karachi, इसने हमारा पेपर लेना है। अभी तक जो एट क्लास तक हम पेपर दे रहे थे कौन ले रहा था भाई? स्कूल ले रहा था। इंटरनल स्कूल पेपर होते थे, वही टीचर, वही इवेल्युएशन जो पूरे साल हमारे साथ है, उन्हीं टीचर ने चेक करने, उन्हीं टीचर ने मार्क्स देने। तो भाई वहाँ फेवरिज्म भी चल रहा होता था थोड़ा बहुत, ऐसा ही है, आप लोग एग्री करेंगे मेरी बात को। भाई ये आप लोग फिर शिकायत करते थे कि भाई ये बच्चा आपका फेवरेट है तो इसको अच्छे मार्क्स मिल गए, ऐसा ही है भाई, सही कह रहा हूँ मैं?
मुझे मुझे ना थोड़ी सी इंटरेक्शन चाहिए आप लोगों की, है ना, ऐसा ही है ना साथ। तो भाई ये बच्चा थोड़ा फेवरेट है, इसको हम हम शिकायत कर रहे होते थे कि भाई मेरे मार्क्स इस वजह से नहीं आए क्योंकि ये बच्चा टीचर का फेवरेट है, इसने पूरे साल मेहनत कर ली तो पता नहीं क्या खा के पढ़ाई करता है भाई, ऐसा हो रहा है। भाई अब ऐसा नहीं है। अब क्या है, हमें नहीं पता हमारा एग्जामिनेशन में, एग्जामिनेशन हॉल में कौन मौजूद होगा, हमारी इन्विजिलेशन कौन करेगा, हमारा पेपर चेक कौन करेगा, हमें कुछ नहीं पता, ठीक है। और जो करेगा वो उस स्कूल के बच्चों का भी करेगा, वो दूसरों का भी करेगा, कोई फेवरिज्म नहीं, सब खत्म, सब ब्लैंक हो गया, ठीक है। तो एक तो ये चीज अपने माइंड में बिठा लीजिए कि भाई वो जो एक वाइसनेस होती थी ना वो खत्म हो गई है। वाइसनेस कैसे खत्म हो गई है कि अब जो टोटल इवेल्युएशन होनी है वो टोटल इवेल्युएशन जो है वो सबकी बराबर की होगी, सबकी बराबर की होगी। पूरे सिंध में जितना ही बच्चा पाया जाता है वो एक ही चेकर बैठे हुए हैं वहाँ पे, उसने ही उसकी कॉपी चेक करनी है तो उसने ही मेरी करनी है, ठीक है। तो ये सारी बातें अपने माइंड में रखते हुए हमने चलना है अभी से, ठीक है। तो ये चीजें आपके माइंड में क्लियर मैं अभी से इसलिए कर रहा हूँ, उसकी वजह ये है कि भाई ये फैक्टर को ना, ये ये जो टेंशन होती है हमारे दिमाग पे कि भाई ऐसा हो जाएगा, इसको एक साइड पे रख दें, क्योंकि हम भाई हम तैयार हैं, हम प्रिपेयर हैं, हमने छाना है अब जाके, ठीक है। तो हमने ये करना है। तो थोड़ी सी ये बातें हो गई। अच्छा, अब आते हैं वापस किसके ऊपर, बोर्ड के ऊपर कि भाई हमारा जो Paper Pattern इस दफा चेंज हुआ है वो क्या है। और हम तो दे चुके हैं सर, बड़ा अर्जेंट में चेंज हुआ था, तीन महीने पहले Paper Pattern आया था, चार महीने पहले पहले पेपर आया था, तो भाई अब तो हमारा पूरा साल है, अब तो हम पूरे साल इसकी तैयारी कर सकते हैं, पूरा साल इसको लेके चल सकते हैं। तो भाई हमारे पास बहुत मेजर, बहुत मेजर वक्त है जिसको हम अवेल कर सकते हैं और इसको मजीद इम्प्रूव कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, अब आते हैं थोड़ा सा Introduction के ऊपर, कोर्स के Introduction के ऊपर। हम पढ़ने जा रहे हैं what is computer science, that is board of secondary education. भाई हमारे पास पाकिस्तान में बहुत सारे बोर्ड फॉलो हो रहे हैं, ठीक है। आप जो पार्ट है वो किस बोर्ड का पार्ट है? बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन। इसको बोर्ड क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां से सबको इक्वली वैलिडेट किया जाए, ठीक है, इक्वली सबको एग्जामाइन किया जाए कि भाई सबका वेटेज इक्वल होना चाहिए, कोई किसी से बड़ा नहीं है, सब बराबर है। तो ये बोर्ड बताएगा भाई कि इन सब में टॉप पे कौन है और बॉटम पे कौन है, ये डिसाइड करेगा, ठीक है। अच्छा, हमारा जो सेशन है दैट इज सेशन 2023 एंड 24, हमारा जो सेशन चलेगा वो ये 2023 में शुरू हो रहा है और 24 में जाके खत्म होगा। ऐसे ही है भाई, 24 में अभी हमने जो 9 दी है, सबने 9 देकर 10 में आए हैं, उनका सेशन जो है वो 2022 में स्टार्ट हुआ था और 3 में खत्म हुआ है। अब 3 में स्टार्ट हो रहा है और 4 में खत्म होगा, ठीक है भाई। तो अच्छा, अब सर एक साल का सेशन नहीं भाई, एक साल का सेशन नहीं है। आज की डेट से अगर हम काउंट करना स्टार्ट करें तो आज है फिफ्थ ऑफ जून, तो हमारे पास जून का महीना है, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी। By the end of February we have to wind up our session. हमें फरवरी के एंड में अपना सेशन वाइंड अप करना है। It means that we have 9 months.
नाइन मंथ्स में हमने ये, हमने अपना ये सेशन कंप्लीट करना है। अब सर पेपर क्या फरवरी में हो जाएंगे? नहीं भाई, पेपर फरवरी में नहीं होंगे। हमारे जो पेपर्स होंगे वो अप्रैल में होंगे, आफ्टर इंशाल्लाह रमजान, रमजान के बाद होंगे। तो भाई हमारे पास अब सर ये दो महीने क्या करें, ये दो महीने हमारा वो प्रीशियस टाइम है जहाँ पे हम जो ये पूरे नौ महीने पढ़ेंगे चीजें, उसको रिविजन कर लें, पक्का कर लें, उनको और स्मूथ बना लें चीज़ों को, भाई और चीज़ें उसमें ऐसी ऐसी ऐड कर लें कि जिससे हमारे मार्क्स इंप्रूव हो सकते हैं। ठीक है जी। अच्छा एक सवाल आया है मेरे पास सारे मसल की तरफ से, सर I think ten की कंप्यूटर बुक जो नहीं आई तो आप प्रीवियस बुक से ही पढ़ाएंगे? अच्छा बेटा टेन की कंप्यूटर की जो बुक है वो पिछले से पिछले साल ही तो चेंज हुई है हमारे पास 2021 में, 2021 में चेंज हुई है, तो वही बुक फॉलो होगी इस साल भी। वो कौन सी बुक है मैं अभी दिखाता हूँ आपको, अभी डिस्कस करता हूँ आपसे। ठीक है जी, सारे मैं अभी डिस्कस करता हूँ उसके बारे में। तो भाई टेन की कंप्यूटर की बुक जो 2021 में अपडेट हुई थी वही चल रही है अब तक। ठीक है, ये आपके सवाल का जवाब हो गया। अब मैं आपको बुक भी बताता हूँ कौन सी है वो। ठीक है, अच्छा उसके बारे में हम बात कर रहे हैं टाइम टाइम। अच्छा ये चीज मेरे ख्याल से आपको क्लियर हो गई कि मैं कौन सा सेशन जा रहा हूँ, कितना टाइम है, नौ महीने हमारे पास। ठीक है, अब उस नौ महीने में पढ़ना क्या है, कंटेंट कितना है। अभी आप लोग नाइन सब पढ़कर आए, तो मुझे कोई बताएगा यहाँ पे कि सर नाइन में कितने चैप्टर थे? सर मुझे तो जवाब दें, कौन पूछ रहा है भैया? इमरान अली। इमरान अली सर हम बायोलॉजी के हैं, वो क्लास ले या नहीं? बेटा it's all up to you, देखो जितना सीखोगे उतना आगे बढ़ोगे। ठीक है, तो आप क्लास ले सकते हैं, these are the free classes. Biology वाले स्टूडेंट्स भी क्लास ले सकते हैं, कोई इशू नहीं है। ठीक है, जितनी ज्यादा क्लास लेंगे, जितना ज्यादा एक्स्ट्रा नॉलेज लेंगे, उतना ज्यादा सीखेंगे। बायो वाले कंप्यूटर की क्लास भी ले सकते हैं, कंप्यूटर वाले बायो की क्लास भी ले सकते हैं, कोई इशू नहीं है इसमें। ठीक है जी। अच्छा आगे बढ़ते हैं, तो आगे अब हम बात करने जा रहे हैं भाई, ओके thank you Imran, ठीक है जी। अच्छा अब आगे बात करते हैं भाई इसके बारे में कि भाई अब हमने इन थ्रू आउट द सेशन पढ़ना क्या है। अच्छा this is what that was you you are asking for. अच्छा सेवन चैप्टर, वेरी गुड, सात चैप्टर से सात निजामी। अच्छा अब हमने वो नौ महीने में सात चैप्टर कवर करे थे, जो कि नौ महीने नहीं थे हमारे लिए, क्योंकि हमारे लिए बड़ा एंड में मॉडल पेपर आया, बहुत चीजें बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो गई थी। तो भाई इसके अकॉर्डिंगली अगर हम देखें तो नौ महीने वहां पर नहीं, हाँ अब हैं, अगर हम फिफ्थ ऑफ जून से काउंट करें तो अब हैं वहां पर, अब चैप्टर्स कितने, still we have seven chapters, still we have seven chapters in this class tenth. ठीक है, तो अभी सेवन चैप्टर्स, अगर हम एक महीने में एक चैप्टर भी पढ़ते हैं भाई, जो कि मेरे ख्याल से मोर देन इनफ, एक महीने में एक चैप्टर पढ़ते हैं तो भाई बहुत ही स्मूथली, बहुत आराम से हम सात महीने में सात चैप्टर कवर कर लेंगे। और दो महीने वहाँ पे स्टिल असेसमेंट के लिए होंगे। हम बीच में क्या करेंगे फिर भाई एक असेसमेंट का सेशन रख लिया करेंगे कि भाई ये चार चैप्टर पढ़े, इससे कितनी तैयारी हो गई, एक असेस कर लिया इस चीज को। ठीक है, असेस करते हुए चलेंगे ना तो इससे क्या फायदा होगा कि भाई चीज भूलेंगे नहीं हम पीछे, तो पीछे जो पढ़ गया होता है कि आगे पढ़ते जा रहे हैं पीछे भूलते जा रहे हैं, ऐसा नहीं करेंगे, साथ साथ असेसमेंट रखा करेंगे। ठीक है जी। अच्छा अब प्रिपरेशन करेंगे कैसे भाई, एक चीज मैं आपको बताता चलूं इसके ऊपर डिस्कशन करते हुए, that is what text book cover. ठीक है, टेक्स्ट बुक कवर का मतलब क्या है कि ये आपकी वो टेक्स्ट बुक है जो अभी मुझसे किसी ने सवाल किया था कि सर बुक कौन सी चलेगी। ठीक है जी, तो ये वो बुक है, ये वो बुक है जो आपने परचेज करनी है। अच्छा अब ये बुक जो है ये बोर्ड की तरफ से प्रपोज की गई है, बोर्ड की तरफ से ये बुक प्रपोज की गई है, तो इसका मतलब क्या है भाई, बोर्ड ने आपको एक कंटेंट बता दिया कि ये कंटेंट फॉलो होना है बोर्ड में। हम इसकी बात कर रहे थे, क्या बात कर रहे थे भाई, ये जो हमारी बुक है ये हमारी फॉलो होनी है इस सेशन में 2023 टिल 24, ये सेशन हमारी ये बुक चलेगी, ठीक है। अभी तक कोई बोर्ड के इंस्ट्रक्शंस नहीं है कि बुक चेंज कर रहे हैं, 2021 में अपडेट हुई है और यही अभी तक फॉलो हो रही है, ठीक है। अच्छा अब यहाँ पे देखें क्या लिखा हुआ है, Sindh, Sindh text book board. इसका मतलब ये है कि भाई ये बुक पूरे सिंध के लिए उन्होंने सजेस्ट करी है कि सिंध बोर्ड जो पेपर लेगी वो इस बुक से लेगी। अब इस बुक से लेगी से क्या मुराद है भाई सर, इस बात का क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि हमारा जो पेपर होने वाला है उसमें जो कंटेंट आने वाला है, कंटेंट से मतलब क्या मटेरियल जो आने वाला है वो सारा वही मटेरियल होगा जो इस बुक में मौजूद है। ये सजेस्टेड बुक है बोर्ड की तरफ से, ठीक है। इस बुक में जितना कंटेंट मौजूद है वही आपके पेपर में आएगा, उससे हटके कुछ नहीं आएगा। एक तो ये चीज क्लियर कर लें, ठीक है। अब सर एक सवाल और, क्या सवाल भाई, अपने आपके सवाल मैं खुद ही कर रहा हूँ, आप, आपको सवाल करने चाहिए, आप सवाल करें उससे। भाई क्या सवाल कि सर कंटेंट भी सारा वही याद करें? नहीं, कंटेंट वो याद नहीं करना। This is just the reference book. Reference book का मतलब क्या भाई, टॉपिक सजेशन बता दी कि भाई ये कंटेंट है, ये टॉपिक है, ये आएगा। मटेरियल कहाँ से लाएं? मटेरियल अपना बनाएं, आपसे बेहतर मटेरियल कोई नहीं बना सकता। वजह क्या है? वजह यह है कि ये बुक पूरे सिंध को प्रपोज की गई है। भाई सिंध में कितना बच्चा है मैट्रिक का, काउंट कर सकते हैं आप, कितने बच्चों ने पेपर दिए, कितने लाख बच्चों ने। तो भाई इतने बच्चे जब एक ही बुक से सारा कंटेंट लिख रहे हैं तो सारा सिमिलर कंटेंट जा रहा है। अब अब चेकर जब चेक करने बैठता है तो उसके जब सिमिलर कंटेंट मिल रहा होता है बार बार, तो क्या होगा भाई, बोर हो जाएगा। तो इतने अच्छे मार्क्स नहीं मिलते। तो हमने अपने मार्क्स को इम्प्रूव करने के लिए एक जो स्ट्रेटेजी अपनानी है वो क्या अपनानी है भाई, इसमें से हमसे पिक करेंगे कंटेंट कि उन्होंने हमें दिया क्या है पढ़ने को बोर्ड वालों ने, ठीक है। कराची बोर्ड ने हमें कहा, क्या कहा है कि कहाँ से पढ़ो, इससे पढ़ो टॉपिक। हाँ, जो अपना मटेरियल है वो हम खुद लिखेंगे समझ के, हम समझ के अपनी वर्डिंग में लिखेंगे। ये बात क्लियर हो रही है भाई सबको? मुझे जरा यस करते रहें, अगर जिसको, जिसको क्वेरी है वो क्वेरी कर ले मुझसे। ये बात क्लियर हो गई है सबको, ये जो मैंने अभी कही है? ओके गुड। अच्छा क्या है भाई कि हमने कंटेंट जो है सिर्फ इसमें से पिक करना है कि भाई फॉर एग्जांपल कंप्यूटर की डेफिनेशन आ सकती है पेपर। डेफिनेशन क्या है, जरूरी नहीं है इसमें जो लिखी हुई है वही डेफिनेशन लिखा है, आप अपनी डेफिनेशन बनाएं। और डेफिनेशन कैसे बना सकते हैं, क्लासेस अटेंड करके। जब तक क्लासेस नहीं अटेंड करेंगे चीज समझ नहीं आएगी, और चीज समझ नहीं आएगी तो फिर उस पर इम्प्लीमेंटेशन नहीं कर सकते और गलत लिख देंगे उसको। तो समझ के चीज लिखेंगे उतना बेटर है, ठीक है जी। सर ओनली ऑनलाइन बच्चे क्लासेस ले रहे हैं या फिजिकल भी हैं? नहीं बेटा, ये ऑनलाइन क्लासेस हैं, ये सिर्फ यूट्यूब पे लाइव क्लासेस जा रही हैं, हमारी ऑनलाइन क्लासेस हैं, यहाँ पे कोई फिजिकल बच्चा नहीं है, ठीक है जी।
अच्छा वन मोर थिंग, ये चीज क्लियर हो गई होगी आप सबको, ठीक है। तो कंटेंट आप अपना खुद बनाना है। कंटेंट कैसे बनाना है ये मैंने आपको बता दिया कि चीज समझते जाओ, साथ अपने नोटबुक रखो और time to time, time to time जो है आपने उसके अंदर क्या करना है, अपने लेक्चर बनाते रहना है। गॉट इट नाउ? अच्छा आगे बढ़ते हैं हम। इसके बाद this is what, this is the practical book cover page. आपके ऑब्वियसली आपको पता है कि हमारा कंप्यूटर है तो एक थ्योरेटिकल पेपर हुआ है कि अभी प्रैक्टिकल आप सबके चल रहे होंगे होपफुली, ऐसा ही है, सबके, अ, अ, प्रैक्टिकल चल रहे होंगे, अभी डेट्स आ गई हैं प्रैक्टिकल्स की। तो भाई थ्योरी के साथ एक प्रैक्टिकल का भी एग्जाम होगा कंप्यूटर में। अब वो जो प्रैक्टिकल का एग्जाम होने वाला है उस प्रैक्टिकल के एग्जाम के लिए भी कोई बुक, बुक सजेस्ट की है बोर्ड ने, तो भाई ये बुक है जो यूजुअली फॉलो की जाती है प्रैक्टिकल्स के लिए। प्रैक्टिकल की प्रिपरेशन करने के लिए जो बुक फॉलो की जाती है वो ये वाली बुक है, ठीक है जी। तो ये जो बुक है ये हमने प्रैक्टिकल की प्रिपरेशन के लिए परचेज करनी है, ठीक है। तो ये दो बुक्स हो गई। परचेज क्यों करनी है मैंने आपको फिर क्लियर करता हुआ जा रहा हूँ, सिर्फ कंटेंट देखना है, मटेरियल खुद बनाएंगे हम, हम इतने कैपेबल हैं कि हम क्लास लेके खुद मटेरियल बना सकते हैं, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं। दिस इज व्हाट, इसके बारे में अभी हमारी बात हो रही थी कंटेंट, कंटेंट के बारे में जो बात हुई, तो बुक हमारे, हमें जो बोर्ड ने कंटेंट प्रोवाइड किया है वो कंटेंट क्या है, वो कंटेंट ये सात चैप्टर्स हैं, ये सात चैप्टर्स हैं जो कि आपने नाइन्थ में पढ़े सात चैप्टर। अब ये मैट्रिक के लिए, टेंथ क्लास के लिए ये सात चैप्टर सजेस्टेड हैं हमें, किसकी तरफ से, बोर्ड की तरफ से, कि भाई आपने इन सात चैप्टर्स की प्रिपरेशन करनी है और जब ये सात चैप्टर की प्रिपरेशन आप कर लेंगे तो आप अपने बोर्ड के लिए, पेपर के लिए हंड्रेड परसेंट रेडी हैं, ठीक है। अब ये सात चैप्टर अगर आप इनके नाम ही देखें तो भाई आपको लग रहा होगा भाई नाइन्थ में तो हमने पता नहीं क्या चीज़ पढ़ी थी, ये क्या चीज़ है, तो डिफरेंट लग रहे होंगे। वजह मैं आपको शुरू में बता चुका हूँ कि टेंथ की जो कंप्यूटर है that is totally different from grade nine. वजह क्या है, उसमें थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट थे, हम चीज को समझते थे, याद करते थे, रट्टा लगाते थे, लिख देते थे, यही था थ्योरेटिकल। इसमें ऐसा नहीं है भाई, टेंथ की computer is totally different. How come, कैसे डिफरेंट है, वजह क्या है उसकी, भाई क्यों डिफरेंट बोल रहे हैं सर आप इसको? वजह यह है कि इसमें हमारे पास कुछ प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस ऐड हो जाती हैं। अब प्रोग्रामिंग लैंग्वेज तो सर उसमें भी थी नाइन में, कौन कहेगा भाई ये प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नाइन में भी थी, कोई है एनीवन जो मेरी बात से एग्री करेगा? मुझे कमेंट में बताएंगे आप लोग साथ साथ। इंटरेक्टिव बनाना है हमने क्लास को, ऐसे तो सो जाएंगे, मजा ही नहीं आएगा। अच्छा जी, नो। अच्छा मैं तो कहता हूँ भाई थी एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज थी वहां पे, कौन सी थी? चैप्टर नंबर सिक्स में थी एच टी एम एल, पढ़ी नहीं आप लोगों ने? ये एक जवाब आया मुझे सात का, एच टी एम एल थी भाई, एच टी एम एल एग्री कर रहे हैं सब इससे? इमरान, साद, सारिम, बेटा that was not the programming language, वो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज थोड़ी थी, वो तो एक टैगिंग लैंग्वेज थी। एच टी एम एल का फुल फॉर्म बताएगा मुझे कोई? यहाँ पे फुल फॉर्म लिख के बताएं जरा जल्दी से, एच टी एम एल का फुल फॉर्म क्या था? What is the full form of H T M L abbreviation? Hypertext markup language. इसमें ये तो नहीं कह रहे hypertext programming language, it is what hypertext markup language. ये एक मार्कअप लैंग्वेज थी, इसमें टैग्स यूज होते थे, ऐसे ही था, हम इसमें टैग्स यूज करते थे किस लिए, क्या क्रिएट करने के लिए? वेब पेजेस, वेबसाइट्स, यही कर रहे होते थे वेब पेज वेबसाइट बनाने के लिए हम इस लैंग्वेज को यूज कर रहे होते थे, उसमें टैग यूज होते थे। तो भाई जिसमें टैग यूज होते हैं वो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं होती, वो टैगिंग लैंग्वेज होती है, ठीक है जी। तो वो एक H T M L markup language थी। अब जो हम इसमें पढ़ने वाले इसमें मार्कअप लैंग्वेज का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। अब इसमें जो कॉन्सेप्ट हैं वो किसके हैं, प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस के। अब प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में और मार्कअप लैंग्वेज में क्या फर्क होता है सर, ये हम चैप्टर के अंदर पढ़ेंगे, ठीक है। जब हम इस चैप्टर में पहुंचेंगे बेसिक्स ऑफ प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, तो इसके अंदर हम इसमें बात करेंगे। अब लैंग्वेज कौन सी पढ़नी है सर, बहुत सारी लैंग्वेज है। इस तरह हमारी कॉमन लाइफ में बहुत सारी लैंग्वेजेस होती हैं भाई, उर्दू, इंग्लिश, हिंदी, बहुत सारे। भाई कंप्यूटर में भी कंप्यूटर से इंटरेक्ट करने के लिए हमें बहुत सारे लैंग्वेजेस अवेलेबल है, ठीक है। तो हमने जो एक स्पेसिफिक लैंग्वेज पढ़नी है that is C plus plus, ठीक है। This is the language that we will learn in this book, by this book, ठीक है। That is what C plus plus language. C plus plus एक लैंग्वेज, एक फैमिली है बेसिकली, सी, सी फैमिली है, उसकी बहुत सारी लैंग्वेजेस हैं, C plus plus, C language, C sharp, ठीक है, और भी बहुत सारी लैंग्वेज। तो इसकी एक लैंग्वेज हमने इस इसमें पढ़नी है। अच्छा अब देखो भाई सर आप बोलें डिफरेंट है भाई नाइन से, कैसे डिफरेंट है? नहीं, डिफरेंट इस सेंस में है कि यहाँ पे जो हमने लैंग्वेज पढ़नी है वो थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट कम कंटेन करती है, ठीक है, और कॉन्सेप्चुअल कंटेंट ज्यादा कंटेन करती है। इसमें चीजें समझ के इम्प्लीमेंट करनी है, ठीक है। इम्प्लीमेंटेशन फेज ज्यादा है, उसमें इम्प्लीमेंटेशन फेज नहीं था, सिर्फ एक चैप्टर सिक्स में था, इसमें हम एक मार्कअप लैंग्वेज सीख रहे थे और सीख के उसको इम्प्लीमेंट करते थे, वेब पेज बनाते थे, वेबसाइट बनाते थे, ठीक है। अब हमारा जो है इम्प्लीमेंटेशन फेज बढ़ गया है। कैसे बढ़ गया है भाई? हमने थ्रू आउट आप देख रहे होंगे भाई कि ये इसमें भी आपको नजर आ रही है, ये इसमें भी आपको नजर आ रही है, कंट्रोल स्ट्रक्चर भी सी प्लस प्लस से रिलेटेड है, ठीक है, ये फंक्शन भी सी प्लस प्लस से रिलेटेड है, ये एक नहीं है, ठीक है, बाकी ये एक नहीं है। तो ये समझ लो आपके एक दो तीन चार पांच, ये भी ऑलमोस्ट, ठीक है, ये पांच चैप्टर जो है आपके सी प्लस प्लस से रिलेटेड हैं। तो इसका मतलब ये हो गया कि भाई हमने पांच चैप्टर में तो इम्प्लीमेंटेशन करनी है, इम्प्लीमेंट करके दिखाना है चीजों को, थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट कम है और, और इम्प्लीमेंटेशन कॉन्सेप्ट ज्यादा है। सब एग्री कर रहे हैं भाई मेरी बात से? किसी को कोई सवाल है तो साथ साथ पूछ सकते हैं, टाइम है हमारे पास अभी, कोई मसला नहीं है, स्टार्ट है, इनिशियल क्लास है। जी बेटा अनफा कोई सवाल? नो सर। साद नो सर। और भाई सब क्लियर हो रहा है? चलो वेरी गुड, जीनियस बच्चे हैं भाई आप लोग। इम्प्लीमेंटेशन क्या है सर? अच्छा वेरी गुड क्वेश्चन। इम्प्लीमेंटेशन क्या? इम्प्लीमेंटेशन ये है बेटा कि चीज़ों को अप्लाई करो। अप्लाई कैसे करो कि भाई एक चीज सीख ली, अब उस सीख, उस सीखी हुई चीज को सॉफ्टवेयर पे परफॉर्म करके उसका आउटपुट जनरेट करो। कैसे भाई? फॉर एग्जांपल आपने H T M L language पढ़ी थी, टैग्स पढ़े थे, उस टैग से टेबल बनाना भी सीखे थे, और टेबल्स के साथ साथ आपने ऑर्डर लिस्ट, अनऑर्डर लिस्ट बनाना सीखी थी, और उसके साथ आपने क्या किया था भाई, बहुत सारी इमेज और वीडियो बैकग्राउंड अटैच करना सीखे थे, बहुत सारी हाइपरलिंक सीखे थे। आपने क्या, कैसे, क्या, क्या उस चीज को एनालाइज कैसे किया आपको आ गई है इम्प्लीमेंट करके। आपने क्या करा, नोटपैड खोला, नोटपैड खोलने के बाद आपने उस कोड को लिखा और एग्जीक्यूट करके देखा भाई इसका रिजल्ट आ रहा है नहीं आ रहा। इसको कहते हैं implementation. Are you getting my point Imran? इसको कहते हैं इंप्लीमेंट। तो हमने इसमें सारी चीजें इंप्लीमेंट करके दिखानी है कि हमने जो चीज सीख ली, सीखने के बाद क्या उसका आउटकम भी सही आ रहा है, इंप्लीमेंट हो रहा है कि नहीं।
ठीक है, हमें टाइम टू टाइम पता चल जाएगा, हैंड टू हैंड पता चल जाएगा। थ्योरी में क्या होता है, हम पेपर में लिखेंगे, टीचर चेक करके बताएगा सही है कि नहीं। यहाँ ऐसा नहीं है भाई, यहाँ हम टाइम टू टाइम इंप्लीमेंट करेंगे, चीज़ को अडॉप्ट कर लेंगे, भाई हमने सही अटेम्प्ट करी है कि नहीं। Imran, I hope question clear हो गया होगा इंप्लीमेंटेशन वाला, ठीक है जी। अच्छा आगे बढ़े यहाँ से। अच्छा तो हमने भाई बात तो कर ली भाई, ये पांच, सर ये दो चैप्टर कहाँ से बिलोंग करते हैं फिर, डिजिटल लॉजिक एंड डिजाइन। तो भाई ये जो चैप्टर है डिजिटल लॉजिक एंड डिजाइन, तो भाई ये एक चैप्टर है जो कि बूलियन अलजेब्रा, बूलियन अलजेब्रा का शायद नाम सुना हो आपने, बूलियन अलजेब्रा से रिलेट करता है, ठीक है। इसमें हम क्या करेंगे, इस चैप्टर में डिजिटल सर्किट्स बनाना सीखेंगे, ठीक है। डिजिटल सर्किट्स बनाना, अब सर्किट्स क्या होते हैं सर, डिजिटल सर्किट्स तो हम इसमें डिटेल बात करेंगे, मैं थोड़ा सा Introduction देता हुआ चलूं कि वहां पे कुछ लॉजिकल गेट्स यूज करते हैं हम। गेट्स क्या होते हैं, ऑपरेटर्स, कुछ ऑपरेटर्स यूज करेंगे, उन ऑपरेटर्स की मदद से हम सर्किट्स डायग्राम बनाएंगे कि how the circuit works. ये जो हमारे सर्किट्स होते हैं कंप्यूटर के अंदर सर्किट यूज होते हैं, ये सर्किट काम कैसे कर रहे होते हैं, ठीक है। तो ये इन इस बूलियन अलजेब्रा के बिहाफ पे काम कर रहे होते हैं, जिसको डिजिटल लॉजिक एंड डिजाइन कहा जाता है, डीएलडी। इसकी शॉर्ट फॉर्म है डी एल, ये वाला डी, ये वाला एल और ये वाला डी। इसकी शॉर्ट फॉर्म में अगर इसकी एब्रीवेशन लिखें तो डीएलडी लिखा जाता है, ठीक है, डिजिटल लॉजिक एंड डिजाइन, ठीक है जी। अच्छा ये एक ऐसा, ये एक ऐसा चैप्टर है जो कि आपको सिर्फ यहाँ नहीं काम आने वाला, ये आपको throughout the, throughout, throughout your life आपको मैं बोलूंगा कि आपने अगर आगे इंटर में कंप्यूटर लेनी है वहां पे भी मिलेगा, उससे आगे ग्रेजुएशन कंप्यूटर में करनी है आपने वहां पे भी मिलेगा, इंजीनियरिंग करनी है वहां पे भी मिलेगा, मास्टर्स करना है वहां पे भी मिलेगा। तो भाई ये एक ऐसा चैप्टर है जो कि आपको हर जगह, हाँ लैंग्वेज को मैं इसलिए सजेस्ट नहीं करूंगा कि ये आपको हर जगह मिलेगी क्योंकि लैंग्वेज में मॉडिफिकेशंस आ रही हैं, ठीक है। आजकल जैसे कि एआई है, एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बहुत उरूज पे, ठीक है, तो आजकल उस सिंपले में उस, उस लैंग्वेज की डिमांड ज्यादा है, पहले इसकी हुआ करती थी, ठीक है। तो लैंग्वेज को मैं इसलिए ये नहीं कहूंगा कि आपको हर जगह काम आने वाली है, क्योंकि ये लैंग्वेज एक ऐसी लैंग्वेज है जो कि पहले बहुत फेमिलियर थी, अब इससे ऊपर और अच्छी अच्छी लैंग्वेजेस आ गई हैं जिसमें इंटरेक्शन कम हो रहा है, काम ज्यादा हो रहा है, मेहनत कम लग रही है, काम ज्यादा हो रहा है, ठीक है। तो वो लोग उस लैंग्वेज को प्रेफर कर रहे हैं। पर ये एक ऐसा चैप्टर है जो आपको हर जगह काम आने वाला है, ठीक है। अच्छा अगर हम बात करें हम Introduction टू स्क्रैच की, अब ये स्क्रैच क्या चीज़ है भाई, लास्ट चैप्टर, भाई लास्ट चैप्टर जो है हमारा स्क्रैच, ये चैप्टर बिलोंग करता है किससे, एनिमेशन से। अगर हमें कोई एनिमेशंस परफॉर्म करनी है, भाई एनिमेशंस क्या है, एनिमेशंस क्या है कि ऑब्जेक्ट को मूव करवाना है, एनिमेट करना है, ठीक है। कोई ऑब्जेक्ट को मूव करना है, जैसे कि कार्टून मूवीज होती हैं, जैसे कि वो होते हैं, जैसे कि आपने वो देखे होंगे पीएनजी इमेजेस होती हैं, ठीक है। तो इस तरह की जो आपने गूगल पे आपको इमेज, एनिमेटेड इमेजेस दिखती हैं या वीडियोस दिखती हैं, वो सारी हम स्क्रैच के थ्रू बना सकते हैं। स्क्रैच एक सॉफ्टवेयर है बेसिकली, ये एक सॉफ्टवेयर का नाम है स्क्रैच। ये सॉफ्टवेयर यूज करते हुए हम एनिमेशंस परफॉर्म करवा सकते हैं, एनिमेटेड मूवीज बना सकते हैं, कार्टून बना सकते हैं, गेम्स बना सकते हैं। तो ये एक टोटली डिफरेंट चैप्टर है, ठीक है जी। तो ये हमने लास्ट में पढ़ना है, हमने सबसे लास्ट में ये वाला चैप्टर पढ़ना है। भाई यहाँ तक कोई सवाल किसी को, फिर हम अपने अगले पार्ट पे मूव करने वाले हैं। यहाँ तक कोई सवाल है तो मुझसे सवाल कर लें, नहीं है तो नो लिख दीजिए चैट बॉक्स में ताकि मैं आगे बढ़ जाऊँ। अच्छा ये मुझे बड़ा अच्छा लगा भाई, आप लोग शुरू से इंटरेक्शन कर रहे हैं। जितना इंटरेक्शन करेंगे ना टू बी ऑनेस्ट उतना सीखेंगे भाई। ये ये मेरा एक्सपीरियंस है। जितना इंटरेक्शन करेंगे, जितने सवाल करेंगे, उतना सीखेंगे। चुप बैठ के सुनते रहेंगे, क्या होगा फिर उससे भाई एक चीज सुनाई दे रही है, बैठ गई दिमाग में, दूसरी सुनाई दी, पिछली वाली निकल गई। इंटरेक्शन करेंगे जब तक वो चीज जबान पे चढ़ेगी, पक्की हो जाएगी, परमानेंट मेमोरी में चली जाएगी हमारी। परमानेंट मेमोरी में चली जाएगी तो फिर उसको कोई डिलीट नहीं कर सकता। जब सुनते जा रहे हैं वो टेम्परेरी है, टेम्परेरी यहाँ से घुस रहा है, यहाँ से निकाल, ठीक है जी। तो हमने परमानेंट मेमोरी तक पहुंचाना है इंटरेक्शन करके, ये ये चीज़ का ख्याल रखें और मुझे बड़ा अच्छा लगा आप लोग इंटरेक्शन कर रहे हैं, ठीक है जी। अच्छा आगे बढ़ते हैं भाई, अब नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। क्या है नेक्स्ट स्लाइड में हमारे? हाँ, अब हमने सब्जेक्ट मार्क्स के बारे में बात करनी है भाई। सर पेपर तो हमने देना है और हम एक दे भी चुके हैं नाइन का, तो क्या कोई डिफरेंस है दोनों में? नहीं, कोई डिफरेंस नहीं है। अब देखो मैं ये डिस्कशन इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि आपके नाइन के पेपर से कुछ अरसे पहले, मेरे ख्याल से मार्च में आपका मॉडल पेपर आया था, ऐसे ही है, मार्च में या फिर फरवरी में आया था, ऐसे ही। तो कुछ अरसे पहले आपका मॉडल पेपर आया था। आ, सर लेक्चर आपका लिखें या नहीं? अच्छा बेटा जो काम की चीज़ होगी ना मैं बताऊंगा, उसको आपको मैं हाईलाइट करूंगा कि भाई ये चीज़ उतार लें अपनी कॉपी पे, ठीक है, तो वो आप उतार लीजिएगा। हाँ, ये मार्किंग स्कीम वगैरह ये सारी रिकॉर्डेड लेक्चर्स हैं हमारे, आपको सब आप दोबारा देख के आपको मिल सकती हैं सारी, ठीक है। लेकिन हाँ, कोई नोट्स बनाने वाली बात होगी तो मैं ज़रूर आपको वहाँ पे नोटिफाई करूंगा कि भाई इस चीज़ को नोट्स बना लें फ़ौरन इसके। मैं आपको दो मिनट दे रहा हूँ, उसकी डेफिनेशन सब अपने वाले लिख लें, ठीक है, वो मैं टाइम टू टाइम आपको अपडेट करता रहूँगा, ठीक है इमरान। अच्छा जी, आगे बढ़ते हैं। अब ये जो मैं बात कर रहा हूँ ये क्यों कर रहा हूँ कि भाई हमारा जो मॉडल पेपर बोर्ड की तरफ से सजेस्ट हुआ था तो कुछ अरसे पहले, बोर्ड से कुछ अरसे पहले हुआ था, तो भाई कुछ अरसे पहले होने की वजह से मैं चीज़ें बहुत सी क्लियर नहीं हुई थी। कि हम पेपर तो देके आ गए सर, अब टेंथ के लिए थोड़ा अच्छे से उसको समझ लेते हैं। कैसे समझ लेते हैं भाई, ये हमारे थोड़े से सब्जेक्ट के मार्क्स होते हैं। कंप्यूटर साइंस हमारा सब्जेक्ट है, इस सब्जेक्ट में टोटल मार्क्स जो है वो हमारे कितने हैं भाई, 75 मार्क्स। हमारे 75 टोटल मार्क्स का पेपर होगा। पर सर हम तो 60 मार्क्स का देकर आए हैं, तो भाई 15 मार्क्स का तो अभी रहता है मेजर पोर्शन प्रैक्टिकल जो कि हो रहा होगा आपका, ठीक है। तो अभी डिवीजन कैसे हुई क्या है मैं सब बताता हूँ आपको, ठीक है। अच्छा अभी डिवीजन यहाँ देख लेते हैं। मार्क्स की जो डिवीजन है उसमें दो पोर्शन है, एक थ्योरी और एक प्रैक्टिकल। थ्योरेटिकल पेपर जो है वो सिक्सटी मार्क्स का है जो कि आप दे चुके हैं, ठीक है, ये वाला पेपर आप दे चुके हैं। अभी जो प्रैक्टिकल पेपर है that is of fifteen marks, तो इस तरह ये दोनों मिल के आपके बनते हैं कितने, 75 मार्क्स, ठीक है जी। तो 75 मार्क्स की डिवीजन कुछ इस तरीके से है, ठीक है। अच्छा अब ये जो ये जो 75 मार्क्स की डिवीजन है इसमें जो हमने मेहनत करनी है ना वो दो फेज में करनी है। कौन से दो फेज हैं? एक 60 मार्क का फेज है, 15 मार्क का फेज है। अब सर पहले किसकी करें तैयारी, पहले किसको लेकर चलें? भाई आपको मैंने ये सजेस्ट करना है कि पहले पेपर किसका दिया आप लोगों ने, थ्योरी का दिया अभी जो देखा रहे हैं आप लोग। थ्योरी बेटा थ्योरी क्या होता है आपका मैं सवाल क्लियर कर दूं कि अभी आप जो पेपर देखा रहे हैं ना ये थ्योरेटिकल पेपर कहलाता है। प्रैक्टिकल वो होता है इसमें आप परफॉर्म करें चीज़ों को, ठीक है, चीज़ों को परफॉर्म करके इंप्लीमेंट करके उसका आउटपुट ले लें, वो प्रैक्टिकल कहलाता है, ठीक है। तो ये थ्योरी वो होती है जो आप लिखते हैं, जैसे कि आप अभी पेपर देख रहे हैं, ठीक है इमरान। तो अभी आप थ्योरेटिकल पेपर देख रहे हैं, पहले पहले आपका थ्योरेटिकल पेपर हुआ है, तो अब जो दूसरा पेपर होना है वो प्रैक्टिकल होना है। तो आपको खुद आप इस बात का अंदाजा लगा सकते हैं कि भाई पहले किसकी तैयारी की जाए।
तो थियोरेटिकल पेपर का वेटेज अगर देखें ना that is major sixty percent weightage और अगर हम प्रैक्टिकल का वेटेज देखें फिफ्टीन मार्क्स का होना भी बाद में तो भाई पहला फोकस कहाँ जाना चाहिए हमारा? थ्योरी पे। ठीक है? तो हमने जो पहला फोकस करना है, वो थ्योरी पे करना है और थ्योरी पे हमारा ऐसा फोकस होना चाहिए कि हमने ये 60 मार्क्स 100 परसेंट प्रिपेयर करने हैं फेब्रुवरी तक। ठीक है? ताकि जब इसका पेपर दे लें, उसके बाद हमें टाइम मिलेगा। जैसे अभी आप लोग बोर्ड के पेपर देकर आए हैं, दस दिन का मेरे ख्याल से मार्जिन मिला आपको प्रैक्टिकल के लिए। वो दस दिन में पंद्रह नंबर की तैयारी करना कोई मसला ही नहीं है हमारे लिए। दस दिन बहुत होते हैं, दस पंद्रह दिन बहुत होते हैं। ऐसा ही है भाई। I hope सब एग्री करेंगे, ठीक है? तो वो वो भी डेडिकेटेड आपको कुछ प्रैक्टिकल्स मिल जाते हैं तो हम उसकी तैयारी दस पंद्रह दिन में बहुत इजीली कर लेंगे, ठीक है? तो भाई हमारा जो मेजर पोर्शन है ना वो ये है, और ये बोर्ड ने चेक करना अनसीन है, वो प्रैक्टिकल जो होते हैं वो इंटर स्कूल प्रैक्टिकल्स होते हैं, होते बोर्ड के ही है, बोर्ड नहीं लेने, एक्सटर्नल आएंगे, पेपर लेंगे, ठीक है, बट वो इंटर स्कूल होते हैं। ये हमारे सेंटर पर पता नहीं कहाँ सेंटर पड़ जाए सर, क्या माहौल है वहाँ पे, कैसे इन्विजिलेटर मिल जाए, कोई जानने वाला ही नहीं होगा, ठीक है? तो इसके ऊपर हमारा मेजर फोकस होना चाहिए, that is our major focus, ठीक है जी, सिक्सटी मार्क्स का। अब ये जो सिक्सटी मार्क्स की तैयारी करनी है भाई, इसकी इसकी तैयारी कैसे हो सर, इसका पेपर कैसे आएगा, आप सब दे भी चुके हैं अभी, मैं थोड़ा दोबारा से थोड़ा सा गाइड करता हुआ चलूँ आपको कि इसका जो पेपर होगा उनका जो वेटेज है वो क्या है, इसके पेपर का वेटेज, थ्योरेटिकल पेपर का वेटेज, कि इसका जो वेटेज है उसमें तीन पोर्शन मिलेंगे आपको। एक होगा एमसीक्यू, अच्छा एक जो इसमें पोर्शन होगा वो होगा एमसीक्यू पोर्शन, ठीक है। अभी जो एमसीक्यू पोर्शन है हमारा पहला पोर्शन, ठीक है, इसका जो वेटेज है that is of twenty percent. Twenty percent weightage का मतलब ये है कि पेपर में ट्वेंटी परसेंट मार्क्स आप हासिल कर सकते हैं एमसीक्यूज अटेम्प्ट करके, ठीक है जी। और दूसरा जो पार्ट है इसका वो शॉर्ट क्वेश्चन आंसर। तो शॉर्ट क्वेश्चन आंसर अगर आपने कर लिया तो आपने फोर्टी परसेंट पेपर और अचीव कर लिया, इसका मतलब साठ परसेंट पेपर आपका इन दो पोर्शन से रेडी हो गया। तीसरा जो पोर्शन है डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन आंसर, तो डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन आंसर में आप अगेन डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन आंसर का जो पोर्शन है वो फिर अगेन फोर्टी परसेंट है। इसका मतलब कि शॉर्ट और लॉन्ग का पोर्शन इक्वल हो गया अब, ठीक है। पहले ऐसा नहीं हुआ करता था भाई, पहले की बात मैं आपको बताता चलूँ, थोड़ी सी इंटरेक्टिव क्लास हो जाएगी। आ, सर आज ओनली Introduction क्लास है, नेक्स्ट मंडे से चैप्टर स्टार्ट करेंगे। अच्छा सारे हमारी कोशिश ये है कि आज चैप्टर का Introduction ले लें, एटलीस्ट चैप्टर का Introduction, ये तो कोर्स का Introduction है, ये खत्म करके अभी टाइम है हमारे पास थोड़ा सा, चैप्टर का Introduction ले लें। चैप्टर का Introduction लेके हम वाइंड अप करेंगे क्लास को, फिर जो प्रॉपर कंटेंट स्टार्ट करेंगे वो इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास से करेंगे, ठीक है। बट थोड़ा सी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये मुझे डिस्कस करना है आपके साथ, तो बी there, ठीक है। अच्छा इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो ये तीन पोर्शन हो गए, ठीक है। अब ये जो वेटेज है, अब देखो मेहनत कैसे करनी है। पहले तो हमने पहले जो होता था ना वो होता था कि हमारा फोर्टी परसेंट हमारे एमसीक्यूज आते थे, तो वही करके बच्चे पास हो जाते थे। तो अब क्या हुआ है कि वो वाला पोर्शन हो गया खत्म, वाइंड अप हो गया। अब हम एमसीक्यू करके पास नहीं हो सकते। तो हमारा जो मेजर फोकस होना चाहिए वो इस पोर्शन पे होना चाहिए भाई, इस पे और इस पे, ठीक है। ट्वेल्व मार्क्स अटेम्प्ट करके हम पेपर पास नहीं कर सकते। तो the major focus should be Short question answer and descriptive question answer. तो इस पे हमने ज्यादा मेहनत करनी है क्योंकि इसका वेटेज जो एट्टी परसेंट बन रहा है, ठीक है जी। तो अब हम सिर्फ एमसीक्यू करके पास नहीं हो सकते, एक बात तो हमने जहन में बिठा ली। आगे बढ़ते हैं। अच्छा, अब ये जो प्रैक्टिकल की भी मैंने बात की पंद्रह नंबर की, उसकी भी कुछ डिवीजन है। उसकी क्या डिवीजन है भाई? पांच डिवीजन कि भाई उसमें एक आपकी फाइल बनती है प्रैक्टिकल, जैसे कि आपके बायो में, फिजिक्स में वो बनता है, प्रैक्टिकल जर्नल बनता है, केमिस्ट्री में, इस तरह कंप्यूटर में एक फाइल बनती है जिसके पांच नंबर होते हैं, ठीक है। उसके बाद अच्छा, उस फाइल के बारे में भी हम बात करेंगे जब प्रैक्टिकल का टाइम आएगा, आपके टीचर भी आपको गाइड करेंगे साथ साथ। आ, उसके बाद वाइवा, वाइवा के होते हैं चार नंबर, वाइवा मतलब वर्बल क्वेश्चंस, ठीक है जी। अच्छा, इसके बाद सोर्स कोड। अब ये जो सोर्स कोड है ये क्या है? अब आप, हमने जो चैप्टर पढ़ने हैं ना उसमें प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, मैंने अभी बताया आपको, तो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जिस लैंग्वेज, सॉरी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जिस सिंटेक्स का यूज करके लिखी जाती है उसको सोर्स कोड कहते हैं, ठीक है। तो वो सोर्स कोड हम इंप्लीमेंट करेंगे सिस्टम पे, मैंने कहा था ना इंप्लीमेंटेशन फेस होगा, वो यही होगा कि हम सिस्टम पे सॉफ्टवेयर के अंदर वो कोड टाइप करेंगे, तो वो कोड टाइप करने के उसके दो नंबर होते हैं भाई, ठीक है। और उसके बाद उस कोड का आउटपुट सही आ गया, उसके दो नंबर होते हैं। अब ये जो है ये क्या है? फ्लो चार्ट। अब फ्लो चार्ट क्या है, ये हमने चैप्टर नंबर वन में पढ़ना है और उस वक्त हम इसकी डिटेल बात करेंगे। Flow chart is actually the pictorial representation of any program. किसी भी प्रोग्राम की, एल्गोरिथम की पिक्चोरियल रिप्रेजेंट, पिक्चर्स की फॉर्म में उसको रिप्रेजेंट कर दो, वो फ्लो चार्ट, वो भी हम बनाना सीखेंगे, चैप्टर वन का पार्ट है हमारा, ठीक है जी। आ, आपका कल कंप्यूटर का प्रैक्टिकल है सारे, ओके सारे, यही देखो अच्छा हुआ फिर तो बहुत अच्छे टाइम पे क्लास ले लिया आपने। ये चीजें हैं जो आपने कंसिडरेशन में रखनी है। फाइल के पांच नंबर, वाइवा के चार नंबर, इस पे मेहनत करनी है, ठीक है। अच्छा, अब ये जो सोर्स कोड आप कॉपी पे लिखेंगे, प्रैक्टिकल की कॉपी मिलती है आपको बोर्ड की, उस पर सोर्स कोड लिखेंगे, उसके दो नंबर होते हैं। उसको सोर्स कोड को कंप्यूटर पर टाइप करके उसका आउटपुट सही आ गया आपका, उसके दो नंबर होते हैं, ठीक है। और फ्लो चार्ट जो आप कॉपी पे बनाएंगे, जो आपने याद किया होगा, उसके दो नंबर होते हैं। इस तरह डिवीजन होगी, ये पंद्रह नंबर आपके ऐसे मिल जाएंगे आपको, ठीक है। ये पंद्रह नंबर की मेहनत आपने ऐसे करनी है, सही है जी। अच्छा, आगे बढ़ते हैं। अब हमने बात करनी है Paper Pattern पे। भाई Paper Pattern जो है वो हमें पता है तीन सेक्शंस आते हैं, section A, section B, section C. अब ये जो तीन सेक्शन हमारे पास आएंगे उसमें पहला मल्टीपल चॉइस है, दूसरा शॉर्ट क्वेश्चन आंसर है, तीसरा डिस्क्रिप्टिव है। अब सर कितने कितने क्वेश्चंस आते हैं, कितने कितने टाइम करने होते हैं, तो ये तो आप देकर आ गए पेपर, बिल्कुल वैसा ही सीन है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। इसको देख लेते हैं। तो भाई ये, ये है हमारे पास, थोड़ा सा इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। <clears throat> अच्छा जी, तो भाई question to attempt, section A that is multiple choice question, अभी हमने बात करी section A that is multiple choice question. तो ये जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होते हैं इसमें कोई चॉइस नहीं होती। ट्वेल्व फ्रॉम ट्वेल्व, बारह में से बारह अटेम्प्ट करने, बारह में से बारह, इसका मतलब है भाई there is no choice in multiple choice question, that is compulsory one.
Each question contain one mark, एक एमसीक्यू एक मार्क का है, एक मार्क्स का है तो बारह अटेम्प्ट करने तो twelve into one is twelve, बारह नंबर आपके यहाँ से सिक्योर हो गए। बारह एमसीक्यू आएंगे, बारह एमसीक्यू आपने अटेम्प्ट करने, एक नंबर का एक है, बारह नंबर आपका सिक्योर हो गया भाई, ठीक है। ये वाले ट्वेल्व नंबर हमने सिक्योर कर लिए। अब बात करते हैं इसकी शॉर्ट क्वेश्चन आंसर का जो पोर्शन है सेक्शन बी में भाई, उसमें से ट्वेल्व में से फ्रॉम ट्वेल्व, ट्वेल्व में से एट अटेम्प्ट करने भाई, आठ शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स अटेम्प्ट करने, बारह में से कितनी चॉइस है आपके पास? चार क्वेश्चन की चॉइस है। नाइन्थ में भी यही कर कर आए हैं, टेन में भी सेम यही है, चार क्वेश्चन की चॉइस होगी शॉर्ट के पोर्शन में, जिसमें से हमने क्या करना है भाई, बारह में से कितने आठ क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। तो चार क्वेश्चन हमारे ऑन चॉइस जाएंगे, इंशाल्लाह बड़े स्मूथली हम आठ क्वेश्चन पिक कर लेंगे इसमें से, ठीक है। अच्छा, ये तो हो गया सेक्शन बी। अब इसके मार्क्स की अगर हम बात करें तो भाई ईच क्वेश्चन कंटेन कितने मार्क्स? थ्री मार्क्स। नाइन में भी यही था, अभी हम नाइन के पेपर देकर आए हैं उसमें भी यही था, तीन नंबर का एक शॉर्ट था। तो if we multiply three into eight, because we have to attempt the eight questions, तो थ्री इंटू एट इज ट्वेंटी फोर। तो जो आपका फोर्टी परसेंट वेटेज था शॉर्ट का, वो कंटेन करता है ट्वेंटी फोर मार्क्स। और लॉन्ग का भी कितना था? फोर्टी परसेंट, तो वो भी ट्वेंटी फोर मार्क्स कंटेन करता है। अब इसमें कितने करने होते हैं भाई? इसमें आपने चार क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होते हैं, कितने में से? छह क्वेश्चन में से। तो we have to attempt four question from six. तो भाई ये जो चार क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, ईच क्वेश्चन कंटेन सिक्स मार्क्स, हर क्वेश्चन छह नंबर का है, चार अटेम्प्ट करने हैं तो सिक्स फोर आर ट्वेंटी फोर। तो we have twenty four question over here, ठीक है। तो ये ट्वेंटी फोर क्वेश्चन हमने अटेम्प्ट करने हैं विद इन अ टाइम। टाइम कितना होगा सर पेपर के लिए? बेटा टाइम तो आपके पास होगा तीन घंटे, थ्री आवर्स, ठीक है, थ्री आवर्स का टाइम होगा। और बेटा कोई चीज क्लियर नहीं हो रही हो ना तो प्लीज चैट बॉक्स में बताते रहो, मैं आपका चैट बॉक्स देख रहा हूँ, ठीक है, उसके ऊपर दोबारा बात कर लेंगे। क्लास को इंटरेक्टिव बनाए, चीजें समझते रहो, मुझे रिस्पॉन्स करते था कि मुझे ये पता चला आप बैठे हुए वहां सुन रहे हैं, ठीक है। कोई सवाल है अभी तक किसी को? नो। ओके, इमरान, अनफा, साद और सारे, ठीक है, चारों क्लियर। अच्छा जी बेटा आगे बात करते हैं, क्या बोला था? टाइम। टाइम भाई टाइम तो होता है थ्री आवर्स का, but I would suggest you कि इसको तीन आवर काउंट नहीं करना, इसको टू पॉइंट फाइव आवर्स काउंट करना। क्यों सर? क्योंकि बेटा आधा घंटा जो आपको एक्स्ट्रा देता है ना, देखो मैं इस पेपर को अगर आपको बोलूँ ना टाइम करने को, तो आप बड़े मजे से इस पेपर को दो घंटे में टाइम कर सकते हैं, बड़े मजे से, तैयारी करने के बाद की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो तैयारी हो जाएगी ना, आपको, आपको मैं बताऊंगा टाइम कैलकुलेशन बताऊंगा कि भाई इस तरह से टाइम कर लो, दो घंटे में पेपर रेडी। पर फिर भी मैं बोलता हूँ कि ढाई घंटा लो, आधा घंटा आपने रखना है, किस लिए? पेपर को दोबारा से पढ़ना है, चीज़ों में टाइम ज़ाया होता है, क्लास में पाँच मिनट देर से पहुंचे, बच्चे शोर कर रहे हैं, बोर्ड वालों की टीम बीच में आ गई, बहुत सारी बातें होती है। तो आधा घंटा भाई अपना उस चीज़ के लिए साइड पे रख दो। अपना टाइम कैलकुलेशन जब आप लेके चलेंगे ना, कितनी? टू पॉइंट फाइव आवर्स, ढाई घंटे की, ठीक है। वैसे बोर्ड के से तीन घंटा है, होता है भाई, बहुत सारे बहुत सारे इंस्टीट्यूट ऐसे होते हैं, बहुत सारे सेंटर्स ऐसे होते हैं जिसमें पूरे तीन घंटे मिल जाते हैं, और बहुत से ऐसे होते हैं जिसमें ढाई घंटा भी नहीं मिलता। ठीक, आपको तो नहीं पता कौन सा कौन सा है, आपने तो ढाई घंटे के साथ प्रिपरेशन करनी हो सकता है आपका इंस्टीट्यूट ऐसा हो जाए कि अल्लाह ना करे भाई उसमें कोई बात हो जाए कि कोई बच्चा चीटिंग करता पकड़ा गया, सबका फोकस वहाँ जा रहा है, क्लास में डिस्ट्रैक्शन हो रही है, माइंड फोकस सारा डिस्ट्रॉय हो रहा है, सारा हमारा फोकस वहाँ जा रहा है, तो ये बातें आती रहती हैं, ये ये बातें जो है ना कॉमन है, आती रहती हैं। तो हमें हर चीज़ के लिए प्रिपेयर रहना है पहले से, ठीक है। हर चीज़ के लिए जितना प्रिपेयर रहेंगे उतना अच्छा कर जाएंगे, ठीक है। तो आपने ढाई घंटे का, मैं बताऊंगा ढाई घंटे में कैसे होगा पेपर, टारगेट बनाऊंगा पूरा आपका, ठीक है। अच्छा, तो ये तो टाइम ड्यूरेशन की बात हो गई। उम्मीद है यहाँ तक सारे पॉइंट सबको क्लियर हैं। हमने क्या क्या बातें कर ली अब तक, पेपर कैसे आएगा, बुक कौन सी होगी, प्रैक्टिकल बुक कौन सी होगी, कितने चैप्टर पढ़ेंगे हम, और पेपर Paper Pattern कैसा होगा, नाइन की कंप्यूटर में उस कंप्यूटर में क्या फर्क है, और और क्या बात कर ली हमने, मार्क डिवीजन की बात कर ली, वेटेज की बात कर ली। तो यहाँ तक कोई सवाल है, है किसी को कोई सवाल? यस या नो में मुझे जवाब दे दें ताकि हम क्लास को ना बस वाइंड अप करने की तरफ चलें चैप्टर का Introduction लेते हुए। नो, ओके। अच्छा जी, अब आगे बढ़ते हैं यहाँ से। This is what chapter number one, that is problem solving and algorithm designing. भाई इसमें कुछ बात, चार नाम हमने पढ़ लिए, एक तो नाम पढ़ लिया प्रॉब्लम, एक सॉल्विंग, एक एल्गोरिथम और एक डिजाइनिंग। भाई इन चारों वर्ड का अगर हमने मतलब समझ लिया ना सही से, तो समझ लिया हमने चैप्टर समझ लिया, ठीक है। ये गारंटेड बात है मेरी आपको, ये इस चार वर्ड का मतलब सही से समझ लें, आप समझेंगे कि आपने पूरा चैप्टर समझ लिया। तो ये चार वर्ड हमने कॉमन लाइफ में नहीं सुने, दो सुने इसमें से, कौन से, एक प्रॉब्लम सुना, एक सॉल्विंग सुना है, हाँ डिजाइन भी कहीं कहीं सुन लिया होगा। एल्गोरिथम एक ऐसा वर्ड है जो कि हमारे लिए थोड़ा सा रेयर है, ऐसा ही है, एग्री करेंगे सब इस बात पे? अच्छा, तो मेरा एक छोटा सा सवाल है आप सबसे, मेरा नहीं ख्याल भाई आजकल की जिंदगी में या आजकल के दौर में कोई ऐसा बंदा हो, इवन बच्चा भी, कि जिस, जिसने कोई प्रॉब्लम फेस ना की हो, जिसने कोई प्रॉब्लम फेस ना की हो। भाई आपकी नजर में प्रॉब्लम क्या है, मुझे एक लाइन में बताएंगे बस, ठीक, बेशक उर्दू में बता दें that's okay, मुझे एक लाइन में बता दें सर मुझे लगता है ये प्रॉब्लम, इसको प्रॉब्लम कहते हैं। मैं वेट कर रहा हूँ बेटा, जल्दी से सबका रिस्पॉन्स चाहिए मुझे चारों का, क्विकली इस पे बात करके फिर क्लास वाइंड अप करेंगे। पांच मिनट दे दो मुझे और। What is problem according to you? कोई मसला नहीं, उर्दू में बता दो, रोमन में लिख लो जिसमें मैसेज लिखते हो, कोई इशू नहीं। इंटरेक्शन करेंगे, जितना इंटरेक्शन करेंगे उतना सीखेंगे। क्विकली बेटा, I am waiting. What is problem according to you? Anything that disturb us? Very good, disturb you, ठीक है, very good. Wait, Syed Anfas, very good. भाई मैं आपका नाम सही पढ़ रहा हूँ ना अनफास? अगर करेक्शन है तो मुझे बता देना। सैयद अनफास, ठीक है। और कोई सर प्रॉब्लम इसे कहते हैं कि जो एक चीज हार्ड सामने आ गई उसको आसान तरीके से सॉल्व करें। अच्छा, कोई एक हार्ड चीज सामने आ गई वो प्रॉब्लम है, आसान तरीके से सॉल्व करें वो प्रॉब्लम सॉल्विंग हो जाएगा। Are you getting? आपने दोनों वर्ड का मतलब बता दिया मुझे, इसका भी इसका भी, ठीक है। जो हार्ड चीज सामने आ गई that is problem, ठीक है, बट जो हार्ड चीज को हम आसान तरीके से सॉल्व कर लें प्रॉब्लम सॉल्विंग, दोनों वर्ड का मतलब वेरी गुड। चलो मुझे प्रॉब्लम का थोड़ा और स्पेसिफाइड आंसर चाहिए। कौन रह गया? दो बच्चे रह गए, कोई अनफास ने मुझे जवाब दे दिया, इमरान ने दे दिया, और सारिम और साद, सारिम और साद। सर जब कुछ अचीव करने की कोशिश करते हैं तो आने वाली मुश्किलात प्रॉब्लम होती हैं, वेरी गुड, और उनसे डरना नहीं, डरना नहीं चाहिए, ठीक है, वेरी गुड हो गया, ठीक है, वेरी गुड सारिम। सर सही है या नहीं मेरा आंसर? इमरान आपका आंसर सही है, बट आपने दोनों आंसर कंक्लूड कर दिए, दोनों आंसर कौन से कंक्लूड कर दिया आपने? मुझे प्रॉब्लम के बारे में बता दिया और प्रॉब्लम सॉल्विंग के बारे में बता दिया, ठीक है। I was just asking about this one, this one problem, इसके बारे में भी बात करते हैं पूरे के बारे में, ठीक है। तो आ, आप सबका जवाब ऑलमोस्ट सही है, इसको मैं कंक्लूड करूंगा, क्लास वाइंड अप करेंगे। प्रॉब्लम है क्या भाई? Problem is something that stop us to achieve something, ठीक है। For example problem can be any situation, ठीक है, प्रॉब्लम कैन बी एनी सिचुएशन, कोई भी सिचुएशन हो सकती है that prevent us to achieve something, जो हमें रोक दे कोई चीज या कोई गोल अचीव करने से। It can be anyone, it can be anyone. आपकी कॉमन लाइफ में, आपके कंप्यूटर में, आपके पेपर देते हुए आपको पढ़ने से कोई रोक दे, आपको खेलने से कोई रोक दे, तो कोई भी ऐसी सिचुएशन जो आपको कोई टास्क या कोई गोल अचीव करने से रोक दे, that is called problem. I hope so you got this point. सबको क्लियर हुआ ये पॉइंट? मुझे जरा कमेंट बॉक्स में बताएंगे। फिर मुझे आपसे एक सवाल और करना है, ठीक है, वेरी गुड। अच्छा ठीक है, ये तो हो गया क्लियर। अच्छा अब आपको, आपको ना मैं एक छोटा सा टास्क दे रहा हूँ। That task is for the next class, your next class that will be held on Monday. वो टास्क क्या है आपका? वो टास्क ये है आपका कि आपने मुझे ये बताना है कि सर ये ये प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम मुझे एटलीस्ट दो से तीन प्रॉब्लम नोटिफाई करनी है आपने विद प्रॉब्लम सॉल्विंग। अब सर ये क्या बोल रहे हैं आप, समझ नहीं आ रहा कुछ, भाई मैं समझाता हूँ आपको। आपने मुझे बताना है सर प्रॉब्लम, भाई क्या प्रॉब्लम है आपके लिए, आपने प्रॉब्लम निकल आएंगे। I face the problem to learn something, that is your problem. क्या प्रॉब्लम है भाई? मुझे याद करने में मुश्किल होती है, ठीक है। अब प्रॉब्लम सॉल्विंग क्या चीज है? Problem solving is the procedure to solve the problem. तो भाई उस याद करने में जो मुश्किल होती है ना आपको, उसका क्या हल है आपकी नजर में, उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के क्या मेथड्स हैं आपकी नजर में, वो मेथड्स आपने लिख कर लाने हैं। I hope you got clear about my question. क्या करना है, पहले एक, एक क्वेश्चन लिखना है, एक क्वेरी लिखनी है, दैट इज व्हाट कि भाई ये प्रॉब्लम है सर, सर प्रॉब्लम क्या है, मुझसे पढ़ा नहीं जाता, ठीक है। Problem solving the procedure by which you solve the problem. मुझे लगता है सर मैं ये प्रॉब्लम को ऐसे हल कर सकता हूँ। पहले हम इसको, पहले हम इस प्रॉब्लम को मैनुअल वे में देखेंगे, फिर हम इसको इम्प्लीमेंट करेंगे कंप्यूटर की सेंस में। गॉट इट नाउ? तो मुझे बताइए, मेरा सवाल सबको क्लियर हो गया? मुझे सबका यस चाहिए, फिर क्लास वाइंड अप करते हैं। ये अगली क्लास तक का आपका एक असाइनमेंट है छोटा सा। अच्छा इमरान यस, सारिम यस, और दो बच्चे रह गए, साद और अनफास साद, बेटा मैं कराची से हूँ। बेटा एटलीस्ट दो प्रॉब्लम, कोई भी दो प्रॉब्लम और उसके मल्टीपल सॉल्यूशंस कि भाई सर ये प्रॉब्लम ऐसे भी सॉल्व हो सकती है, ऐसे भी, ऐसे भी, ऐसे भी, एटलीस्ट तीन से चार सॉल्यूशन आप लिख कर लाएंगे, फिर उसके बारे में हम बात करेंगे, चैप्टर पे मूव करेंगे, फिर आपको चीजें क्लियर होना शुरू हो जाएंगी। ठीक है जी, दो क्वेरीज, दो क्वेश्चंस, दो प्रॉब्लम्स और उसके मल्टीपल सॉल्यूशन, मल्टीपल में तीन से चार सॉल्यूशन तो होने चाहिए, एनी कॉमन लाइफ प्रॉब्लम। ठीक है, अच्छा अब यहाँ पे हम क्लास को अपने थोड़ा सा वाइंड अप करते हैं। ठीक है, इसके बाद इंशाल्लाह इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में हम लोग इस चीज को फर्दर ऑन कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, अच्छा अब नेक्स्ट क्लास होनी कब है? On every Monday from four till five, एक घंटे की हमारी क्लास होगी कंप्यूटर की, चार से पांच हर मंडे। ठीक है भाई, आई होप सो यहाँ तक कोई सवाल नहीं है किसी को, मैं क्लास वाइंड अप करने जा रहा हूँ। If still you have any question you can raise your hand over there, put a query in the chat box, I can give you thirty second for it. ठीक है जी, चलें वाइंड अप करते हैं फिर क्लास। अल्हम्दुलिल्लाह it was a good session with you guys, अच्छा लगा आप लोगों से इंटरेक्शन आप लोगों का देख के, ग्रेड अच्छा है बिल्कुल, इंशाल्लाह सबके बहुत अच्छे ग्रेड आएंगे, दुआ में सब याद रखिएगा। अगली क्लास तक के लिए अल्लाह हाफिज, अपना ख्याल रखिएगा, अगली क्लास में मिलते हैं इंशाल्लाह ऑन मंडे। टेक केयर, अल्लाह हाफिज।